हेलो दोस्तों, CREATIVESTUDY युट्यूब चैनल में मुकेश सर की क्लास में आप लोगों का बहुत बहुत welcome है। हमने मानव कोशिका पढ़ा दी थी, चलिए आज हम देखेंगे पादप कोशिका, ठीक है। इसके बाद हम देखेंगे कोशिका विभाजन, ठीक है दोस्तों। चलिए आज हम आप लोगों को बताते हैं पादप कोशिका क्या होती है, कहाँ पाई जाती है, इसके अंदर क्या-क्या चीज़ें हैं, सारी चीज़ें हम आपको आज बताएंगे पादप कोशिका के बारे में। पादप मतलब आप लोग जान रहे हैं पौधा, पेड़, यही सब चीज़ें हो सकती हैं। चलिए देखते हैं हम पादप कोशिका क्या। ये पादप कोशिका का चित्र है। हमने बताया था आप लोगों को कि अगली क्लास में हम पादप कोशिका बताएंगे, ठीक। ये है पादप कोशिका, ठीक है दोस्तों। आप लोग देख रहे होंगे ये है पादप कोशिका का चित्र, ठीक। अगर इसमें हम बात करें, जो ये भाग देख रहे हैं आप लोग ऊपर का, ठीक, इसके देखे थे हम लोग मानव कोशिका में सबसे ऊपर क्या थी, कोशिका झिल्ली थी, लेकिन कोशिका भित्ति नहीं थी। अब हम पादप कोशिका में देख रहे हैं कोशिका भित्ति भी है, ठीक है। कोशिका भित्ति है, कोशिका झिल्ली के ऊपर है। कोशिका झिल्ली ये आप लोग देख रहे हैं जो बीच में डैश डैश करके ऐसे दिया हुआ है, ये है कोशिका झिल्ली, ठीक है दोस्तों। क्या है ये? है कोशिका झिल्ली और ये कोशिका भित्ति है, ठीक। जो इसके ऊपर की परत देख रहे हैं आप लोग, ये आई हुई है, ये वाली परत, ये वाली, और ये सब परत देख रहे हैं आप लोग, ये सब, तो ये कोशिका भित्ति है, ठीक है दोस्तों। कोशिका भित्ति आखिर बनी किसकी होती है, ठीक है। कोशिका भित्ति बनी होती है दोस्तों किसकी, सेलुलोज की। मानव कोशिका में कोशिका झिल्ली बनी थी किसकी, किसकी बनी थी दोस्तों, ये मानव कोशिका की है, ठीक। मानव कोशिका की कोशिका झिल्ली जो बनी थी लाइपोप्रोटीन की बनी थी, और कोशिका भित्ति जो पादप कोशिका की है ये सेलुलोज की बनी है। यहाँ पर आप लोग देख रहे होंगे किसकी बनी है, सेलुलोज की, ठीक है दोस्तों। और इसके हम थोड़ा अंदर प्रवेश करते हैं कि अंदर इसके क्या-क्या हो सकता है, ठीक। चलिए पहले आपको दर्शाया गया है कि ये सेंट्रोसोम, सेंट्रोसोम है, ठीक। इसके अंदर पाया जाता है क्या, सेंट्रोसोम पाया जाता है। आप लोग यहाँ पर देख रहे होंगे ये है सेंट्रोसोम। इसके अंदर भी जैसे पादप को मानव कोशिका में जल भरा हुआ था, उसी प्रकार इसमें भी जल भरा हुआ है, ठीक है। इसी प्रकार इसमें भी जल भरा हुआ है। अगर इसके हम जल की बात करें तो इसे कहा जाता है जीवद्रव्य, जीवद्रव्य, ठीक है। अब जीवद्रव्य की आखिर खोज कब हुई थी, 1831 ईस्वी में। क्या 1831 ईस्वी में इसकी खोज की किसने थी, पुरकिंजे महोदय ने।
पुरकिंजे। पुरकिंजे महोदय ने जीव द्रव्य की खोज की थी। ठीक है दोस्तों, अगर इसके जीवन में हम भौतिक प्रक्रिया की बात करें तो हॉक्सले, कौन से थे? हॉक्सले भौतिक प्रक्रिया बताई थी हॉक्सले, और खोज किसने की थी? पुरकिंजे ने। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर आप लोग देख रहे होंगे हॉक्सले। ठीक है, चलिए अब थोड़ा इसमें देख लेते हैं। इसमें भी आप लोग देखेंगे तो क्या पाया जाता है? आरएनए पाया जाता है। ठीक है, आरएनए, इसमें भी DNA पाया जाता है। ठीक है, केंद्रक इसमें भी होता है। ठीक है दोस्तों, और इसमें क्या पाया जाता है? टीआरएनए। सारी चीजें इसमें भी होती हैं, एमआरएनए। ठीक है दोस्तों, इधर थोड़ा नीचे देख लेते हैं हम, टीआरएनए हो गया, एमआरएनए हो गया और एटीपी। ठीक है दोस्तों, एडीपी है ये, एडीपी। ठीक है, अगर इसके हम फुल फॉर्म की बात करें तो आरएनए का फुल फॉर्म हमने आपको मानव कोशिका में बताया था। चलिए पादप कोशिका ही बता देते हैं कि आरएनए का फुल फॉर्म क्या होता है। ठीक है दोस्तों, चलिए हम आरएनए का फुल फॉर्म बताते हैं कि राइबोज न्यूक्लिक एसिड। क्या? Ribose nucleic acid. और DNA का फुल फॉर्म हमने बताया था deoxy ribose nucleic acid, deoxy ribose nucleic acid. TRNA का हमने फुल फॉर्म बताया था ट्रांसफर राइबोज न्यूक्लिक एसिड, यही बताया था transfer ribose nucleic acid. MRNA का फुल फॉर्म हमने क्या बताया था? मैसेंजर राइबोज न्यूक्लिक एसिड। ठीक है, एम से मैसेंजर, are से राइबोज, एन से न्यूक्लिक, ए से एसिड। एसिड या अम्ल भी कहा जा सकता है। ठीक है, जो एसिड बाद में लगा है इसे एसिड को हिंदी में अम्ल भी कहते हैं। ठीक है, ये हो गया राइबोज न्यूक्लिक एसिड, ये हो गया डीऑक्सी राइबोज न्यूक्लिक एसिड, ये हो गया ट्रांसफर राइबोज न्यूक्लिक एसिड, ये हो गया मैसेंजर राइबोज न्यूक्लिक एसिड और ये टीपी। एटीपी को क्या बताया था हमने? एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट। क्या? एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट। एडीपी को बताया था हमने एडेनोसिन डाइफॉस्फेट, यही बताया था मानव कोशिका में। ठीक है, चलिए एक चीज इसमें और देख लेते हैं कि इसमें कुछ इस प्रकार से बना होता है, ऐसे करके बना हुआ रहेगा और उंगलियों जैसी संरचना होगी। क्या? उंगलियों जैसी ऐसी संरचना होती है, इसे क्या कहेंगे? इसे कहते हैं माइटोकॉन्ड्रिया।
इसे माइटोकॉन्ड्रिया कहते हैं। ठीक है दोस्तों, आप लोग सारी चीज़ें इसमें देख रहे होंगे कि ये जो है कोशिका झिल्ली है, ठीक है, और इसके ऊपरी परत जो है ये है कोशिका भित्ति, जो कि सेलुलोज की बनी होती है, और कोशिका झिल्ली मानव में देखे थे हम लोग लाइपोप्रोटीन की बनी थी। जीवद्रव्य की बात करें, जीवद्रव्य इसमें 1831 ईस्वी में खोजा गया था, जो कि पुरकिंजे महोदय ने खोजे थे, और इसके जीवन की भौतिक इकाई देखी जाए तो हक्सले ने दिया था, ठीक है, यही। और इसमें सेंट्रोसोम पाया जाता है। इसी में हम आपको कोशिका विभाजन पढ़ाएंगे अगली क्लास में, कोशिका विभाजन। ठीक है दोस्तों, कोशिका विभाजन हम आपको नेक्स्ट क्लास में बताएंगे। इसमें हम आप लोगों को बता देते हैं राइबोज न्यूक्लिक एसिड पाया जाता है, इसी में अंदर डीऑक्सी राइबोज न्यूक्लिक एसिड पाया जाता है इसी के अंदर, और इसी के अंदर ट्रांसफर राइबोज न्यूक्लिक एसिड पाया जाता है, ठीक है, इसी के अंदर मैसेंजर राइबोज न्यूक्लिक एसिड पाया जाता है, और इसी के अंदर एडेनोसिन डाइफॉस्फेट पाया जाता है, और इसी के अंदर एडेनोसिन डाइफॉस्फेट पाया जाता है। ठीक है दोस्तों, चलिए एक चीज़ की हम और चर्चा करेंगे इसमें, थोड़ा पहले हम इरेज कर देते हैं। इसमें एक लवक होता है जिसे तीन प्रकार में बता, बांटा गया है। ठीक है दोस्तों, चलिए हम लवक की चर्चा कर लेते हैं थोड़ा सा कि लवक क्या होता है। ठीक है दोस्तों, लवक की पहचान बता देते हैं आप लोगों की, लवक की पहचान कैसे की जाती है। इसी में एक पाया जाता है क्या, लवक। लवक, लवक को तीन भागों में बांटा गया है। कितने भागों में? तीन भागों में। एक होता है अवर्णी लवक, अवर्णी लवक, एक होता है वर्णी लवक, और एक होता है हरित लवक।